जय हिंद, स्वागत है आप सबों का आज के हमारे इस खास वीडियो में। और आज का जो वीडियो है इसको मैं खास इसलिए कर रहा हूँ ना क्योंकि आज मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ डेस्कटॉप का एक ऐसा ट्रिक जिसके माध्यम से आप सभी क्या कर सकते हैं ना, ये जो हमारा डेस्कटॉप में जो आइकॉन दिख रहा है ना, इसको हटा सकते हैं और जब हटा हुआ रहेगा तो उसको ला सकते हैं। तो अगर आप सभी हमारे चैनल पर नए अगर आए होंगे, पहली बार विजिट कर रहे होंगे, तो चैनल को subscribe करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए जैसे भी हमारा अगर देखिएगा यहाँ पे ध्यान से तो दिस पीसी यहाँ पे दिख रहा है ना, तो इसको हम लोग क्या करते हैं, डबल क्लिक करके जैसे यहाँ पे क्या करेंगे, ऐसे हम लोग इसको ओपन कर सकते हैं। और ओपन करने के बाद क्या होगा कि जो भी जैसे हमारा देखिए यहाँ पे ड्राइव जो है, देखिए यहाँ पे लोकल डिस्क सी डी ई या तो न्यू ड्राइव डी ई ऐसा लिखा रह सकता है। तो आप इसको ओपन करके जो भी आपको फाइल को निकालना होगा आप इसको इजीली निकाल सकते हैं। चलिए इसको क्लोज करते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए डेस्कटॉप का आइकॉन ही अगर नहीं रहेगा तो आप फिर कैसे करिएगा, ऐसा में तो समस्या होता है। लेकिन सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, चलिए इसको सीखते हैं कि कैसे जो डेस्कटॉप का आइकॉन है इसको किस तरह से हटाएंगे और फिर उसको लाने के लिए सीखेंगे। तो ये जो प्रोसेस है काफ़ी ईजी है लेकिन इम्पोर्टेंट भी है। चलिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसको हटाने के लिए सीखते हैं। तो हटाने के लिए आपको जो है ना क्या करना है, आपका जो माउस है तो माउस का क्या करिएगा आप, सबसे पहले जो है ना आपको राइट क्लिक करना है, यानी जो आपका जो माउस होगा उसका राइट साइड क्लिक करिएगा। उसके बाद देखिए सबसे पहले यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा व्यू का, और जैसे व्यू में जाइएगा ना तो उसके बाद आपको राइट साइड चलाना है और यहाँ पे देखिएगा अलग-अलग ऑप्शन मिलेगा, large icon, medium icon, small icon. तो इससे आप क्या कर सकते हैं, जो डेस्कटॉप का आइकॉन है उसको बड़ा छोटा भी आप कर सकते हैं। लेकिन हम लोग को क्या करना है, show desktop icon यानी नीचे वाला ऑप्शन आइएगा सबसे लास्ट। अब यहाँ पे क्या करिए, पहले इसको हम लोग जो टिक लगा इसको क्लिक करिए। तो जैसे क्लिक करिएगा ना तो जितना भी हमारा डेस्कटॉप का आइकॉन था देखिए सब क्या हो गया, हट गया। अब ऐसा कभी-कभी सिस्टम को खोलते हैं ना तो ऐसा डेस्कटॉप का आइकॉन हटा हुआ रहता है। आप कितनों रिफ्रेश करिए, देखिए यहाँ पर फिर से रिफ्रेश कर रहे हैं और रिफ्रेश करिए, ये कितनों रिफ्रेश करिएगा तो ये क्या है ना कि आएगा नहीं दोबारा। तो ऐसे में हम लोग को क्या लगता है ना कि हमारा जो डेस्कटॉप का आइकॉन है वो कहाँ गायब हो गया, या तो हमारा सिस्टम ख़राब हो गया, पता नहीं क्या हो गया। तो इस तरह से हम लोग को दिक्कत लगने लगता है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसी चीज़ को पहले जो है ना लाने के लिए सीखते हैं। अभी तो हटा दिए, अब हट गया, अब हम लोग इसी को क्या करते हैं, ला करके देखते हैं कि कैसे इसको हम लोग जो है लाते हैं। तो जैसे हटा था उसी तरह से आप फिर से राइट क्लिक करिए माउस का, उसके बाद व्यू में जाइए और व्यू में जाने के बाद फिर से आपको क्या करना है ना, राइट साइड में आना है और सबसे नीचे जो है देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, show desktop icon. और फिर यहाँ पे क्या करिए, इसी में जो है आपको क्लिक कर देना है। देखिए जैसे क्लिक किए तो ये हमारा क्या हुआ, डेस्कटॉप का आइकॉन जो है सभी फिर से आ गया। तो ये था खास ट्रिक, क्योंकि ये सीखना जो है ना काफ़ी ज़्यादा आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। काहे कि आप जब तक डेस्कटॉप को लाने नहीं जानिएगा तो आप कोई चीज़ निकाल नहीं पाइएगा। तो ये था आज का खास ट्रिक। तो अगर आप सभी को अगर वीडियो अगर अच्छा लगा होगा, चैनल अगर अभी तक subscribe नहीं किए होंगे तो ज़रूर कर लीजिएगा। और इसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, मिलेंगे कोई नए खास ट्रिक के साथ। तो ठीक है, आज का जो हमारा जो ट्रिक था यहीं पे इसको ख़त्म करते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।